Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया भर्ती नोटिफिकेशन रिलीज हुई है, काफ़ी अच्छी वैकेंसीज हैं। परमानेंट सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब रहेगी और इसकी जो Salary रहती है बहुत अच्छी रहती है। बारह लाख से लेकर तेरह लाख रुपए तक प्रति वर्ष Salary दी जाती है। मीन्स yearly इनकम जो है ट्वेल्व लाख से लेकर थर्टीन लाख रहती है। एलिजिबिलिटी रहता है ग्रेजुएशन। All India vacancy रहेगी। इसमें मेल कैंडिडेट और फीमेल कैंडिडेट, महिला पुरुष सभी एप्लीकेशन कर सकते हैं। और female candidate, S T S C, P W D candidate के लिए एप्लीकेशन फीस नहीं रहती है। तो नई वैकेंसीज आई हुई हैं, बिल्कुल नई नोटिफिकेशन है, तो चेक कर लेते हैं डिटेल्स आगे। आगे बढ़ने के पहले एक बार विकीपीडिया पे चेक करेंगे कि airport authority of India AAI है क्या। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो है वो ministry of civil aviation, ministry of civil aviation का मतलब हो गया कि जो उड्डयन मंत्रालय है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार उड्डयन मंत्रालय के अंतर्गत ये चलाया जाता है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। और इसमें जो है ये कई सारे एयरपोर्ट्स को इसमें देखें, AAI currently manages total 137 airport, अलग अलग एक सौ सैंतीस एयरपोर्ट को मैनेज कर रहा है, जिसमें कि इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी आता है, डोमेस्टिक एयरपोर्ट भी आता है, सिविल इनक्लेव्स भी आता है, कस्टम कस्टम एयरपोर्ट्स भी आते हैं। तो मतलब ये बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है। अगर यहाँ काम करने की आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है तो इससे अच्छा और क्या होगा। तो बाकी की डिटेल हम आगे वीडियो में चेक कर लेते हैं। तो फिलहाल हम चले आते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे। ये ऑफिशियल वेबसाइट है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, और इसी ऑफिशियल वेबसाइट पर अभी एक शॉर्ट नोटिफिकेशन है। शॉर्ट नोटिफिकेशन तो है बट हम डिटेल्स उसकी ज़रूर समझेंगे। यहाँ पर देखेंगे आप indicative notice recruitment of junior executive, यहाँ पर भी आपको मिलेगा। इंडिकेटिव मतलब अभी शॉर्ट नोटिस जारी की गई है और इसके बाद डिटेल एडवर्टीजमेंट भी जारी होगी, लेकिन हम शॉर्ट नोटिस के बाद पहले जो एडवर्टीजमेंट आ चुकी है उनसे देख लेंगे कि क्या एज क्राइटेरिया है, क्या कैसे सिलेक्शन होता है, उसके बाद Salary क्या है, क्वालिफिकेशन क्या चाहिए वगैरह। तो indicative notice recruitment of junior executive, पहले ये चेक कर लेते हैं हम। तो इंडिकेटिव वाले में क्या लिखा हुआ है, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया और indicative notice recruitment of junior executive air traffic control. तो एयर ट्रैफिक कंट्रोल के लिए जूनियर एग्जीक्यूटिव्स की भर्ती करनी है। जूनियर एग्जीक्यूटिव को हिंदी में अगर हम कहें तो कनिष्ठ कार्य कार्यकारी या इसी तरीके से बुलाते हैं, कनिष्ठ कार्यकारी या इसी तरीके का नाम रहता है हिंदी में। तो इसमें अभी क्या बोल रहे हैं, it is inform that airport authority of India, इसके पहले भी कुछ वैकेंसीज आई थी, अभी जस्ट I थी कुछ वैकेंसीज और फिर से आने वाली है। Will invite online application through AAI for the post of junior executive. इसमें जो Salary लिखा है वो तो ठीक है, लेकिन सैलरी इससे कहीं ज़्यादा देते हैं। Detailed advertisement by publishing a detailed advertisement shortly, तो ये बता रहे हैं कि बहुत ही जल्दी जो है डिटेल्ड एडवर्टीजमेंट विस्तृत विज्ञापन भी जारी करेंगे। तब तक मैं शॉर्ट इन्होंने इंडिकेटिव दे दिया है कि हाँ भाई आने वाला है, करियर सेक्शन आप चेक करते रहें। यहाँ पे क्या लिखा है कि आप इसका करियर सेक्शन ऑफिशियल वेबसाइट का चेक करते रहें। साथ ही साथ लीडिंग न्यूज़पेपर जैसे Times of India, Hindustan Times में भी पब्लिश करेंगे और साथ ही साथ ये एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में भी पब्लिश करेंगे। शॉर्टली का मतलब हो गया जब भी कहीं पर कोई नोटिफिकेशन आती है और शॉर्टली लिखाता है तो पंद्रह दिन के अंदर अंदर यानी अक्टूबर मंथ में आपको ये देखने को मिलेगा। लेकिन अब आप अगर जानना चाहते हैं कि भाई क्या इसकी क्वालिफिकेशन वगैरह हो सकती है, तो पहले जो एडवर्टीजमेंट एक आई हुई थी उसमें हिंदी में, इंग्लिश एडवर्टीजमेंट मैंने डाउनलोड नहीं किया, हिंदी में जो दिया है कनिष्ठ कार्यपालक, जिसे मैंने अभी जस्ट बताया जूनियर एग्जीक्यूटिव, तो अगर सामान्य वर्ग के लिए वैकेंसीज रहेंगी, एक जनरल रहता है, अलग अलग रहता है, फाइनेंस में रहेगा या अग्निशमन रहेगा, लॉ में रहेगा। अगर जनरल वाली भी वैकेंसी रहती है, जनरल कैटेगरी में भी रहेगा, मतलब जनरल जूनियर एग्जीक्यूटिव जनरल, तो उसमें कोई भी स्नातक बिना एक्सपीरियंस के अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी स्नातक, एनी ग्रेजुएट। और अगर ये नहीं रहेगा तो मोस्टली फिर जिस इस सेक्शन से रहेगा, लॉ से रहेगा या फाइनेंस से रहेगा, तो उसमें ग्रेजुएट होना होगा, कॉमर्स ग्रेजुएट हो सकता है, साइंस ग्रेजुएट, इंजीनियर ग्रेजुएट हो सकता है। और अगर सामान्य संवर्ग रहेगा तो कोई भी स्नातक इसमें एलिजिबल हो, तो वो डिपेंड करेगा कि क्या क्या वो कौन कौन से संवर्ग में निकालने वाले हैं। तो एनी ग्रेजुएट है तो भी नजर रखें, डिटेल्ड एडवर्टीजमेंट आएगी तो मैं भी जरूर बनाती हूँ। इसके बाद एज क्राइटेरिया देखेंगे हम इसी एडवर्टीजमेंट की मदद से। ये एडवर्टीजमेंट अभी निकाला गया था, ये ज़्यादा पुराना नहीं है, ये इसी साल निकाला गया था। देखिए विज्ञापन संख्या तीन बटा, उसमें भी कुछ जूनियर एग्जीक्यूटिव की वैकेंसीज थी, तो उसी के हिसाब से सैलरी और बाकी चीज़ें। तो अगर तो जो पहले जो एडवर्टीजमेंट निकली थी उसके हिसाब से कनिष्ठ कार्यपालक जूनियर एग्जीक्यूटिव इसी को बुला रहे हैं। इसके लिए ये वाला डेट आपको नहीं देखना, ये तो एडवर्टीजमेंट के हिसाब से अलग रहेगा। अपर एज लिमिट 27 इयर्स ये जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए रहेगा। S T S C candidates के लिए पाँच साल और ऐड कर दे, मतलब 32 इयर्स ऊपरी आयु सीमा रहेगा। OBC non creamy layer candidate के लिए तीन साल ऊपर ऐड कर दें तो 30 इयर्स रहेगा। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए वगैरह 10 इयर्स की रिलैक्सेशन रहेगी। तो ये है। इसके अलावा तो ये एज का हो गया, ये नहीं देखना, ये तो डेट बदलेगा बिकॉज जब आपकी एडवर्टीजमेंट निकलेगी उसके लास्ट डेट के हिसाब से, अंतिम तिथि के हिसाब से। तो ये है जनरल कैटेगरी के लिए। इसके बाद जो है देखिए यहाँ पे भी सैलरी की बात इन्होंने की थी, वेतनमान कनिष्ठ कार्यपालक जूनियर एग्जीक्यूटिव, ये ग्रुप बी में आता है, फोर्टी थाउजेंड से, ये पे स्केल है, forty thousand is pay scale, इसमें बहुत कुछ ऐड होता है। अब यहाँ पे इन्होंने देखो क्या लिखा है, कनिष्ठ कार्यपालक के पद के लिए तेरह लाख लगभग ये इनको ये सैलरी होती है। बहुत सारी चीजें ऐड करते हैं क्योंकि इसमें सिक्योरिटी, सेफ्टी और बहुत सारी चीजों का ध्यान रखना पड़ता है एम्प्लॉय के लिए भी, और एम्प्लॉय को भी ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि ये बहुत ही सेंसिटिव जगह होता है काम करने के लिए। तो यहाँ काफी सारे अलाउंसेस देते हैं, तो तेरह लाख या बारह लाख रुपए तो कहीं नहीं जाने वाले हैं। तो ऐसी अपॉर्चुनिटी आए तो भाई क्यों नहीं।
वो भी ग्रेजुएट्स के लिए। ऑल इंडिया लेवल पर एग्जाम होगा। तो ये रही सैलरी की बात, एज क्राइटेरिया मैंने बता दिया। एग्जाम जो होता है ना सिंगल एग्जाम होता है और उसके बाद कुछ भी नहीं होता है उसमें। तो एक सिंगल एग्जाम, ऐसा नहीं कि प्रीलिम्स लेंगे मेंस लेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं होता, सिंगल एग्जाम रहता है। तो पहले की एडवर्टीजमेंट के हिसाब से अगर आप देखें तो एक एग्जाम होता है, multiple choice question, computer based online exam होता है। और इसमें एक और अच्छी चीज होती है, भाई आपको नहीं आ रहा है तो भी आप तुक्का लगा सकते हैं, नकारात्मक नेगेटिव मार्किंग नहीं रहती है, नो नेगेटिव मार्किंग। गलत आंसर भी किया तो कोई नेगेटिव, आपको जितना तुक्का लगाना है लगा दें। फीस की बात कर लेते हैं, ये सारी चीजें मैं पहले जो एडवर्टीजमेंट अभी जस्ट आई हुई है उसके हिसाब से बता रही हूँ। तो अगर आप S T, S C, P W D candidate हैं तो इसमें कुछ छूट दी जा रही है S T, S C, P W D और जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं। अब इसका इंग्लिश में अगर रहेगा तो बेटर रहेगा समझने में। ये शायद वन ईयर कंप्लीट करने के बाद ये फीस रिफंड कर देते हैं या कुछ इस तरीके का है। और बाकी कैंडिडेट्स के लिए जो है वो वन थाउजेंड रुपीज फीस रहेगा बाकी कैंडिडेट्स के लिए। एग्जाम के सेंटर्स जो है ऑल इंडिया में कई सारे सेंटर्स बनाए जाते हैं, तो ऑल इंडिया से candidate, male female candidate, interested candidate है एलिजिबल होने से अप्लाई कर सकते हैं इसमें। और अभी जैसा मैंने आपको बताया कि इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर शॉर्ट नोटिस आई हुई है, शॉर्ट नोटिफिकेशन, संक्षिप्त विज्ञप्ति आई हुई है। डिटेल नोटिफिकेशन आने से बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। कई बार जो है जनरल में है तो एनी ग्रेजुएट एलिजिबल होते हैं, कई बार जनरल वाला नहीं रहता है तो साइंस ग्रेजुएट या बी बी टेक को लेते हैं, या फिर लॉ का रहेगा तो लॉ ग्रेजुएट, इस तरीके से। तो या मिक्स रहता है तो सभी तरीके के ग्रेजुएट, सभी अलग अलग स्पेशलाइजेशन से बिलोंग करने वाले ग्रेजुएट्स के लिए काफ़ी अच्छा सुनहरा मौका रहेगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। और ये भी खास करके एयरपोर्ट अथॉरिटी में काम करने का मौका मिले तो क्यों नहीं। तो जब भी डिटेल नोटिस आती है इसके वेबसाइट पर आप भी ध्यान रख सकते हैं और करियर सेक्शन मैं भी देखती रहूँगी, चेक करते तो फिलहाल के लिए आप विकीपीडिया से इसकी लिंक ले सकते हैं या फिर मेरे इसी यूट्यूब वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नीचे तक स्क्रॉल डाउन करेंगे तो भी आपको ये लिंक मिल जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट के।